मित्रों, धार्मिक ग्रंथों में shani dev को न्याय का देवता बताया गया है। कहते हैं कि इंसान ही नहीं बल्कि देवता भी उनके प्रकोप से डरते हैं। किसी के भी जीवन को बर्बाद करने के लिए shani dev की बुरी दृष्टि ही काफी है। मान्यता है कि व्यक्ति के अच्छे बुरे कर्मों का फल shani dev ही उन्हें देते हैं। shani dev के बारे में कहा जाता है कि वह हनुमान जी के भक्तों को परेशान नहीं करते हैं और यही कारण है कि उनकी दृष्टि से बचने के लिए हनुमान जी की पूजा अर्चना करने की सलाह भी दी जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर क्यों shani dev hanuman भक्तों को परेशान नहीं करते? अगर आप यह बात नहीं जानते तो इसे जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार मित्रों, आपका Gyan Villa यूट्यूब चैनल में स्वागत है। एक पौराणिक कथा के अनुसार shani dev ने हनुमान जी को वचन दिया था कि वह उनके भक्तों को कभी परेशान नहीं करेंगे। हुआ यूं था कि एक बार shani dev को अपनी शक्ति पर अपार घमंड हो गया था। shani dev को लगने लगा था कि उनसे शक्तिशाली कोई भी नहीं है। उनकी दृष्टि मात्र से ही व्यक्ति के जीवन में उथल-पुथल शुरू हो जाती है। shani dev इसी घमंड में चूर एक ऐसे स्थान पर पहुंचे जहां पर हनुमान जी अपने प्रभु श्री राम की साधना में लीन थे। भगवान श्री राम की भक्ति में डूबे हनुमान जी को देखकर shani dev ने उन पर अपनी वक्र दृष्टि डाली, लेकिन shani dev जी की दृष्टि का हनुमान जी पर कोई भी प्रभाव नहीं हुआ। इससे क्रोधित होकर shani dev ने हनुमान जी को ललकारते हुए कहा कि हे वानर, देख कौन सामने आया है। हनुमान जी ने shani dev पर कोई भी ध्यान नहीं दिया और अपनी भक्ति में लीन रहे और श्री राम का जाप करते रहे। shani dev ने सभी प्रकार के प्रयास कर लिए, लेकिन हनुमान जी पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। तो shani dev का क्रोध सातवें आसमान पर पहुंच गया। तनाव और गुस्से में आकर shani dev ने एक बार फिर प्रयास किया और कहा, हे वानर, आंखें खोल, मैं shani dev तुम्हारी सुख शांति को नष्ट करने आया हूँ और इस संसार में ऐसा कोई भी नहीं है जो मेरा सामना कर सके। shani dev को यह विश्वास था कि ऐसा करने से हनुमान जी भयभीत हो जाएंगे और उनसे क्षमा मांगेंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बहुत प्रयास करने पर हनुमान जी ने बहुत ही सहज भाव से पूछा कि महाराज, आप कौन हैं? इस बात को सुनकर shani dev को और क्रोध आ गया। shani dev hanumanji से बोले, अभी इस समय मैं तुम्हारी राशि में प्रवेश करने जा रहा हूँ, तब समझ में आएगा कि मैं कौन हूँ। इस बार भी हनुमान जी ने shani dev से कहा कि आप कहीं और जाएं और उन्हें अपने प्रभु का स्मरण करने दे और कृपया प्रभु भक्ति में लीन होने में विघ्न ना डालें। shani dev को हनुमान जी की यह बात कतई पसंद नहीं आई और ध्यान लगाने जा रहे हनुमान जी की भुजा पकड़ ली और अपनी तरफ खींचने लगे। हनुमान जी को लगा जैसे उनकी भुजा को किसी ने दहकते अंगारे पर रख दिया हो। उन्होंने तुरंत एक झटके से अपनी भुजा shani dev की पकड़ से छुड़ा ली। इसके बाद शनि ने विकराल रूप धारण कर उनकी दूसरी बाह को पकड़ने की कोशिश की तो हनुमान जी को हल्का सा क्रोध आ गया और उन्होंने अपनी पूंछ से shani dev को लपेट लिया।
शनि देव का अहंकार और क्रोध तब भी कम नहीं हुआ। शनि देव ने हनुमान जी से कहा, तुम तो क्या, तुम्हारे प्रिय श्री राम भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इस पर हनुमान जी को अत्यंत क्रोध आ गया और पूंछ में लपेट कर शनि देव को कई यातनाएं दी। शनि देव ने मदद मांगने के लिए देवताओं को गुहार लगाई और उनकी रक्षा करने के लिए कहा, लेकिन कोई भी देवता मदद करने के लिए नहीं आए। अंत में शनि देव को अपनी गलती का एहसास हो गया और बोले, दया करे वानर राज, मुझे अपनी उद्दंडता का फल मिल गया है, मुझे क्षमा करे, भविष्य में मैं आपकी छाया से भी दूर रहूंगा। तब हनुमान जी बोले, मेरी छाया ही नहीं बल्कि तुम्हें मेरे भक्तों की छाया से भी दूर रहने का वचन देना होगा। शनि देव ने हनुमान जी को ऐसा ही वचन दिया। तो यही कारण था कि शनि देव हनुमान जी के भक्तों को परेशान नहीं करते हैं और हमेशा उन पर आने वाले कष्टों को उनसे दूर रखते हैं। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आप अभी तक इस वीडियो के साथ हैं तो कमेंट्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।